नमस्ते, मेरा नाम आयुष है और आप देख रहे हैं Gorakhpur Live. हमारे बगल में कैबिनेट मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार डॉक्टर संजय निषाद। निषाद जी, स्वागत करेंगे आपका।
बधाई आपके चैनल टीम और दर्शकों का।
लखनऊ के सदन में थे आप, हरिशंकर तिवारी को लेकर तमाम चर्चाएँ भी हुई, बहसबाजी भी हुई। आप गोरखपुर जनपद से आते हैं, चिल्लूपार विधानसभा से छह से सात बार वो विधायक रहे, मंत्री भी रहे। उनके चबूतरे को तोड़ दिया जाता है, आरोप बीजेपी विधायक पर लगाते हैं उनके पुत्र। क्या कहना चाहेंगे इस पूरे मामले को लेकर? ठीक है, आप निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, लेकिन आप गठबंधन के हिस्सा हैं।
देखिए, चबूतरा किन परिस्थितियों में कौन तोड़ा, कैसे तोड़ा, ये तो जांच का विषय है और विधायक उसमें संलिप्त हैं कि नहीं है, कौन है, ये तो समय जांच के बाद पता चलता है। मैं इतना जानना चाहूँगा कि कोई भी आदमी जब एक बार चुन के सदन में आ जाता है तो माननीय हो जाता है और भले उन्हें आए फिर उसके बाद पूर्व स्वर्गीय लग जाता है तो उसका एक सम्मान रहता है। उसको देखते हुए लोग कम से कम उसको कृत्यों को याद करते हैं। और अक्सर लोग, बहुत लोगों से गलतियां भी होती हैं, सही काम भी होते हैं, लेकिन किसी की मृत्यु के बाद उसकी अच्छाइयों को लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं, क्योंकि अब है ही नहीं तो उसकी बुराई पर ध्यान दे के क्या करेंगे। तो ऐसे में हमारा एक मानना, खुद मेरा निजी एक मतलब निजी विचार होता है कि हम हमेशा ऐसे जो भी कोई व्यक्ति हो जो उनके अच्छे काम हो, उसके चेहरे फोटो लगाने से वो लोग याद करते हैं इन्होंने कैसे किसके लिए काम किया था, ये होता है। हमको लगता है कि किन परिस्थितियों में चबूतरा टूटा गया है, तोड़ा गया है, कैसे क्या है प्रकरण, वो भी हमने जब सदन में आवाज़ आई तो आई, और सदन में जो आवाज़ आती है तो चर्चा प्रचार पर विस्तृत होता है, उसमें जो होता है उचित वही होता है।
क्या आपको नहीं लगता कि समाज में इससे एक वैमनस्यता फैलेगा, क्योंकि फॉरवर्ड वोटर, ब्राह्मण वोटर नाराज होंगे, और चूंकि ब्राह्मण वोटर पंडित हरिशंकर तिवारी का भी बहुत सम्मान करते थे, उनको ब्राह्मण शिरोमणि भी कहते थे, और वही वोटर भाजपा की, वो भाजपा को भी वोट करते हैं, तो आपको नहीं लगता कि 24 में जो नुकसान हुआ है, 27 में उसकी भरपाई अब नहीं हो पाएगी पूर्वांचल में खास?
ब्राह्मण समुदाय राजनीतिक रूप से चला गया है, राजनीतिक रूप से अवेयर है, जगह हुआ है और लंबे समय से लोग राजनीति में अच्छे अच्छे पदों पर हैं और समाज राजनीति से क्या फ़ायदा होता, क्या नुकसान होता, तो हमको लगता है कि आ, हर एक चीज़ को इस तरीके से नहीं देखा था और वो सोच समझ कर वोट करता है। जब उसको कहीं कहीं कभी कभी गलती भी हो जाती है, ऐसा नहीं है जिस बार कुछ लोगों ने गलतियाँ करते हैं, कुछ ना कुछ जगहों पर ज़रूर हुई है गलती, लेकिन हमको लगता है कि 2027 में सभी लोग मिलजुल कर एक साथ रहेंगे और एक स्वस्थ सरकार बनाएंगे।
चौबीस में गलती हुई, अच्छा, सदन में एक बिल भी पेश हुआ, पास हो गया, धर्मांतरण को ले, को लेकर कानून बना दिया गया। विपक्ष के लोग कह रहे हैं इससे जो है समाज में और वैमनस्यता फैलेगा, जो लोग लड़का लड़की राजी क्या करेगा काजी, हाँ? तो माँ बाप अगर राजी हो तो फिर दिक्कत क्या है, फिर तीसरा व्यक्ति शिकायत करेगा और कार्रवाई हो जाएगी, तो न्याय नहीं मिल पाएगा इससे।
नहीं नहीं, प्रेम की जाल में फंसाकर किसी को धर्मांतरण कराया जाए तो प्रेम जो शब्द है, प्रेम सौहार्द जो शब्द है, ये इस पर एक प्रश्न लगता है कि किसी को प्रेम में फंसाया जाए और उसको फिर धर्म के जाल में फंसाकर उसका धर्म परिवर्तित किया जाए। धर्मांतरण, देखिए शादी विवाह अलग है और धर्मांतरण चीज़ अलग है। ऐसा शादी विवाह थोड़ी कहता है कि आप धर्म बदल दो तब हम तुम्हारे साथ रहे। ऐसा संविधान में तो नहीं लिखा है कि कोई लड़का लड़की शादी कर रहा हो तो एक ही धर्म का रहेगा तो शादी करेंगे। अरे जीवन बिताने के लिए व्यवस्था है, लेकिन देखा जो गया है कि पहले उस धर्मांतरण का जो सहारा लिया गया, पहले प्रेम के जाल में फंसाया जाता है, फिर उस लड़के के लड़कियों को उसको इस तरीके से उनके साथ धर्म बदल कर उनका
तो आपका इशारा मुस्लिम समाज समाज की तरफ,
नहीं, ऐसे नहीं है, क्रिश्चियन भी उसमें ऐसा नहीं है, कहीं हमको लगता है कहीं हिंदू भी ऐसा आता है कि मुसलमान के लड़की शादी कर लेता है, ऐसा नहीं। लेकिन जो प्रेम शब्द है भारत का, जो हमारा सौहार्द शब्द है, इसको धर्मांतरण करके इसको बदनाम करने की कोशिश किया है। और भारत जो है भारतीय संस्कृति से संबंध रखता है, कभी भी प्रेम को धर्म में इस तरीके का कि प्रेम के जाल में फंसाया जाए, फिर उसके ऊपर एक धर्म का लेबल लगाया जाए, फिर उसको छोड़ दिया जाए, कहीं का ना इधर करे ना उधर करे, तो ये थोड़ा सा इस पर ला-, कानून लाना आवश्यक था कि धर्म धर्मांतरण कराने के लिए ना कोई जाल में फंसाए, बल्कि अगर जिस तरीके से जीवन आगे बिताने के लिए साथ रहें तो ठीक।
ये तो कानून पहले से था ना, इसमें तो संशोधन हो गया।
नहीं नहीं, कड़ा कानून नहीं था इसलिए उसका लाभ हुआ।
कड़ा कानून सर आप बताइए,
कड़ा कानून नहीं था इसलिए वो जमानत पर छूट जाते थे। तमाम महिलाएं बिलबिलाती थी, रोती थी, दुनिया में अखबार टीवी चैनल पर चलता था। इससे भारत की बड़ी किरकिरी होती थी कहीं वहाँ। तो मैं कह रहा हूँ कि कड़ा कानून आने के बाद हमेशा लोगों को क्योंकि कानून से भय होता है और कानून से लोगों का जिंदगी जीने का अच्छा सलाह भी अच्छा रास्ता भी मिलता है।
नहीं मामला तो यह है कि लड़का लड़की शादी कर लेते हैं, माँ बाप राजी हो जाते हैं, लेकिन तीसरा कोई व्यक्ति जाके कोर्ट का दरवाजा खटखटाता है, पुलिस में शिकायत कर देता है, तो फिर कार्रवाई हो जाएगी और पांच लाख रुपया उसको दंड के रूप में पीड़िता को दिया जाएगा। जब पीड़िता ही नहीं रहेगी तो पांच लाख रुपया किसको दिया जाएगा?
नहीं नहीं, आप किसी को शादी करते हो और शादी करके अपने धर्म के हिसाब से उसको आप उस संस्कार को कराते हो तो आपको क्या माना जाएगा? अरे यार, लड़की से शादी कर रहे हो तो उसके धर्म से शादी करो। अगर आप उसे जाल में फंसाए हो, फिर दूसरे धर्म में संस्कार में ले जाकर उसके शादी करते हो, तो ये तो धर्मांतरण ही माना जाएगा ना। अगर किसी को शादी की हो तो उसके साथ रहो, उसके संस्कार से रहो, तब धर्मांतरण नहीं माना जाएगा। इसके बदले आपने जाल में पहले फंसाया और फिर उसे दबाव बनाया, फिर बच्चे हो गए या किसी तरीके से और उसको लोक लाज की वजह से फिर प्रेशर में कहा नहीं हमारे इस संस्कार में आओ तब शादी करेंगे। आप संस्कार भी स्वीकार करिए ना, किसी के अगर व्यक्ति को स्वीकार करते हो, प्रेम स्वीकार करते हो तो उसके संस्कार को भी स्वीकार करो। संस्कार इसके मतलब आप एक बहाना है कि आप एक बहाना है कि हम प्रेम में फंसा रहे हैं, लेकिन आपको अपने धर्म से बड़ा प्रेम है और उसको उसमें तब बदल रहे हैं, तो ये बदलना ठीक नहीं, ऐसा कहीं संविधान में जगह नहीं है।
संजय निषाद बेबाकी से हर बात को बोलते हैं, राजनीतिक सवाल करते हैं, दिल से बोलते हैं, दिमाग से नहीं सोचते हैं, लोग कहते हैं राजनीति के मामले में। बाकी तो आप तो कई लोगों को उठा पटक दिए हैं <laughs> देसी भाषा में बोले तो, लेकिन राजनीतिक दृष्टि से 27 में आपकी तैयारी क्या और क्या सोचते हैं जिस तरीके से अगर 2024 में जिस तरीके से बीजेपी और आपकी पार्टी एक तरीके से कहा जाए धाराशाही हो गई, 27 में क्या परिणाम आने वाले हैं? विधानसभावार अगर जोड़ेंगे तो आप तो 27 में हारे हुए दिख रहे हैं।
देखिए,
24 के विधानसभा के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ।
निषाद थोड़ा सीधे साधे हैं, जन्म से सीधे साधे हैं। इसको मार्कंडेय काटजू ने भी अपने बयान में कहा कि क्लब का न काटा जाना ठीक नहीं था, और बड़ा सीधे साधे लोग हैं, ये देश के आदिवासी हैं, तो सीधे साधे हैं तो निश्चित रूप से थोड़ा सा सीधे साधे लोगों को नुकसान उठाना पड़ता है हर क्षेत्र में। और भारतीय जनता पार्टी भी इस बार सीधे साधे ढंग से चुनाव लड़ रही है और वोट लुटता लुटता रहा, ये कभी उसको काउंटर करने नहीं गए। अगर मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री गृहमंत्री का फर्जी वीडियो चल रहा है और दिखाया जा रहा है तो उस पर कहाँ गए? कोई नहीं काउंटर किया, ना कोई रोड पर आया, ना कोई धरना प्रदर्शन किया, ना किसी के खिलाफ कार्रवाई कराई कि ये फर्जी आईडी चल रहा है, इतना खराब हो रहा है, इसके खिलाफ मुकदमा होना चाहिए, ये जेल जाए। तो मतलब मुकालते में सीधे रहे, जीत रहे, जीतने वाला पूरा आत्मविश्वास में रहे।
एक तरीके से कहा जाए मुगालते में हो गए,
ये कल मुख्यमंत्री जी ने एक सदन में कहानी सुनाया था, किसान जो है लेके जा रहा था बकरी और चार ठगों ने कहा भाई ऐसे तो देगा नहीं और उसको कुछ ना कुछ बोलना पड़ेगा, छीनने में वो तो गलत आरोप लग जाएगा कि हम ठगी कर रहे हैं। तो कहा नहीं, हम लोग चार दिशाओं में रहते हैं, चार तरह से रहेंगे और उसके मन को घुमाते हैं तो अपने आप बकरी छोड़ देगा। तो पहले ठग ने कहा अरे यार कहाँ कुत्ते के बच्चे को लेके जा रहे हो, तो अरे छोड़ो बदमाश आदमी बकरी है। तो कुछ दूर गया एक किलोमीटर तो दूसरा ठग मिल गया, तो उसने भी यही कहा, एक सेम भाषा बोला। तो उसने कहा यार कहीं कुछ नहीं है, वो बकरी है बकरी है देखो। तीसरे ने कहा तीन किलोमीटर बात है, और चौथे किलोमीटर जब चौथे ने कह दिया सेम एक ही बात, तो उन्होंने कहा कि अरे यार एक गलत हो सकता है, दो गलत हो सकते हैं, तीन गलत हो सकते हैं, तो सही अपनी बकरी नहीं साले को, अब कुत्ता ही बच्चा है तो हम तो सोचे थे बकरी है और ये कुत्ता ही है, इसलिए चार लोग कह रहे हैं, और उसने बकरी को फेंक दिया, ठगों का काम आसान हो गया।
यही 24 में हो गया।
उसी तरीके से 2024 में इन लोगों ने झूठ बोलकर ये चीज़ें अब नहीं चलने वाली। अब क्योंकि सही सही चीज़ें जनता जान रही है। निषाद समुदाय तब थोड़ा सा लोकसभा में था, हमको कोई सिंबल नहीं मिला था, तो हमारे लोग भी उदासीन थे।
नहीं, आप तो कहते हैं कि हमको जीत चाहिए, जीत चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, जीत चाहिए तो जीत के लिए हम लोगों ने काम किया। आपने देखा होगा कि आरक्षण का भय दिखाकर लोगों ने वोट डलवाया, जो आरक्षण के ज़्यादा आरक्षण पर जो सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट के आधार पर कौन आरक्षण पर ज़्यादा कब्जा किया, लेदरमैन वासर मिल्कमैन ने, तो इन जातियों ने जिन्होंने आरक्षण पर ज़्यादा कब्जा कर रखा है संख्या, उनके अंदर भय पैदा किया कि 400 पार तो आरक्षण खत्म हो जाए। निषादों का आरक्षण मिला ही नहीं तो काहे डरेंगे, उन्हें संविधान मिला, हक मिला ही नहीं है तो काहे डरेंगे। वो तो एक तो उदासीन हो गए, बाकी भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
बीच में एक चर्चा थी डॉक्टर साहब कि डॉक्टर साहब से योगी जी की बन नहीं रही है, अब सब कुछ ठीक हो गया, कैसे मैनेज किए?
अरे नहीं, कौन कह दिया, कोई किसी का आधिकारिक बयान आया हो, क्योंकि विपक्ष के पास बी फार विपक्ष, बी फार विरोध, बी फार बयानबाजी, उनके पास कुछ बचा नहीं है अब।
चर्चा थी। सरकार से आप भी नाराज थे, अधिकारियों से नाराज थे,
मैं कह रहा हूँ आज के अधिकारी और माननीय मुख्यमंत्री में अंतर है। आप देखो मुख्यमंत्री जी कैसे धड़ाधड़ कार्रवाई कर रहे हैं और कैसे चौकी रात में बारह बजे बदल दिया, कैसे केस तुरंत जेल भिजवाया सबको, कल कैसे देखो सबको मुकदमा कराया, चौकी सब सस्पेंड किया सारे लोग बड़े बड़े अधिकारियों को, बलि आपने देखा बलिया हम न रहे, तो कैसे अब आखिर नहीं नहीं, तब भी संतुष्ट से आज भी संतुष्ट।
अब आप संतुष्ट हैं।
मैंने तब भी कहा ढेर सारे अधिकारी अच्छे हैं, तभी सर्वोत्तम प्रदेश बनाने में हम लोग कामयाब हैं। माननीय मुख्यमंत्री की सोच को, माननीय मोदी जी के मिशन को, माननीय की सोच को और योगी जी अपने मिशन के द्वारा उसे कामयाब कर रहे हैं। लेकिन उसमें पलीता कुछ अधिकारी लगा रहे हैं, उसे चिन्हित करना हो सकता है जिनकी आत्माओं में पिछली सरकारें बसी। जो मैंने उदाहरण भी दिया कि अट्ठारह परसेंट मछुआ आबादी चिट्ठी योगी जी ने लिखा दिल्ली कि आरजीआई से रिपोर्ट मांगा registrar general of census of India, वही तय करता है कौन एससी होगा कौन ओबीसी, कि भाई बताओ कि निषाद केवट मल्ला बिंद कश्यप कहाँ कहाँ है, कहते मझवार है। अब पन्ना दिया तो उन्होंने लिखा भी सही कि नहीं उन्नीस सौ इकसठ में इनकी गिनती हुई थी, सेंसस में नाइनटीन सिक्सटी वन में दर्ज है, और उसको दिशा निर्देश माननीय योगी जी मांग रहे हैं और भेज दे रहा सामाजिक न्याय मंत्रालय। तो इसका मतलब ये अधिकारी चाहते थे कि अठारह परसेंट निषाद नाराज हो जाए, डॉक्टर संजय से नाराज हो जाए, योगी से नाराज हो जाए, भाजपा से नाराज हो जाए, तो उधर तो यही अधिकारी हैं जो कम से कम वोट को नाराज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो
लेकिन इसी बीच अभी एक सप्ताह पहले एक निषाद कार्यकर्ता की गिरफ्तारी हो गई, भाजपा के मंडल अध्यक्ष निषाद कार्यकर्ता की गिरफ्तारी हो गई, बिना अधिकार अधिकारी जो है उनकी बात नहीं सुने, उनके घर में चढ़कर जो है जैसे लग रहा था कि अपराधी है वो निषाद कार्यकर्ता। तो इस तरह की चीजें अभी भी हो रही हैं, इस पर क्या कहेंगे? और अधिकारी समाज को कमजोर कर रहे हैं या बीजेपी को कमजोर कर रहा है, निषाद पार्टी को कमजोर?
मैंने बताया ना कि सामाजिक न्याय समिति का रिपोर्ट कहती है कि अपनी संख्या से बहुत ज़्यादा लोग नौकरी में और उनकी आत्मा में उनके विचारधारा फंसे हुए। आप तो उस निषाद की बात तो, तो माननीय मंडल अध्यक्ष मार दिया, जेल भेज दिया किसी किसी कंप्लेन पर। आपके गोरखपुर का ही है, आप देख लो कि 2000 जब बीस में वो निचला पंचायत का सब चुनाव हुआ तो दो निषाद जीते थे और दो अपने हारे हुए यादव को उसने प्रमाण पत्र दे दिया। जो तीसरे नंबर पर था उसे दे दिया। चुनाव आयोग के साइट पर चढ़ा दिया। जब आंदोलन हुआ, लोगों ने उग्र आंदोलन किया, फिर जांच हुई और फिर साइट बदला गया, प्रमाण पत्र मिला। और जब पकड़ा गया और जेल गया तो उसने कहा, भाई हम तो जानते हैं कि हम करेंगे, सरकार आएगी, बाद में हमारी सरकार आएगी, मुकदमा वापस हो जाएंगे। तो ये सोच के तो वहाँ अधिकारी हैं, वो जब मौका पाते हैं तो आस्तीन के तरह, सांप के तरह डसते हैं और वोट खराब करते हैं।
डॉक्टर साहब ने Gorakhpur Live से बात की, इसके बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत बधाई।